आप माँ बनने वाली हैं या हो सकता है कि आपके घर में कोई प्रेग्नेंट हो तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखना, बीच में स्किप मत करना। इस वीडियो में मैं चंद्र ग्रहण के बारे में बताऊंगी जो कि पाँच मई को लगने जा रहा है। तो कुछ ऐसी सावधानियां होती हैं जिनका हमें कुछ खास ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, आपको बहुत ही सावधानी पूर्वक इस ग्रहण से अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, आज मैं वीडियो में बताऊंगी कि आपको चंद्र ग्रहण के दौरान किन बातों का ध्यान रखना है। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancy tips. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। आप लोग नहीं करते हो, प्लीज़ कर लिया करो। फ्रेंड, इस साल का पहला चंद्र ग्रहण ना भारत में पाँच मई दिन शुक्रवार को लगने जा रहा है और इसकी टाइमिंग रहेगी रात को आठ बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होकर रात को एक बजे तक लगेगा। इसकी कुल अवधि रहेगी चार घंटे पंद्रह मिनट की। अब बात करें इसके सूतक काल की, तो चंद्र ग्रहण का सूतक काल ना नौ घंटे पहले स्टार्ट हो जाता है। तो इसका सूतक काल रहेगा दोपहर को ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू हो। फ्रेंड्स, चंद्र ग्रहण का असर वैसे तो हर जीवन पर पड़ता ही है, हर किसी के ऊपर कुछ न कुछ बुरा इफेक्ट डालता है, लेकिन गर्भवती स्त्रियों पर ना ये कुछ ज़्यादा ही इसका इफेक्ट पड़ता है उसके होने वाले बच्चे पर। तो फ्रेंड्स, आपको कुछ सावधानियां बरतनी होगी।
तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम इसी बात पर डिस्कस करेंगे कि गर्भवती महिलाओं को किन किन बातों का ध्यान रखना है।
तो नंबर एक होता है, गर्भवती स्त्रियों को चंद्र ग्रहण के दौरान घर से बाहर नहीं निकलना है। जब चंद्र ग्रहण पड़े तो आपको घर में ही रहना है, घर से बाहर नहीं निकलना है। इसके पीछे यह मान्यता मानी जाती है कि ग्रहण से निकलने वाली जो नेगेटिव एनर्जी होती है ना, उसका असर ना शिशु पर ना पड़े, तो आप घर के अंदर ही रहें। नंबर दो होता है, ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को घर में कहीं पर भी ताला नहीं लगाना है। कहीं पर भी, मतलब गेट नहीं या और भी चीज़ों पर ताला नहीं लगाना है। इसका असर ना शिशु के होने वाले अंगों पर पड़ सकता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। नंबर तीन होता है, गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान नुकीली चीज़ें जैसे चाकू, सुई आदि का उपयोग नहीं करना है। नंबर चार होता है, गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान उठने और बैठने में भी सावधानी आपको बरतनी है। तो फ्रेंड्स, आपको इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। तो अब हम बात करेंगे कि चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या करना चाहिए। अभी तक तो हम बात की थी कि आपको क्या नहीं करना है, और अब आगे हम बात करेंगे कि आपको क्या करना चाहिए चंद्र ग्रहण के दौरान। तो फ्रेंड्स, नंबर एक होता है, चंद्र ग्रहण की समाप्ति के बाद गर्भवती महिलाओं को स्नान जरूर करना चाहिए, आपको जरूर नहाना है। नंबर दो होता है, चंद्र ग्रहण का सूतक काल लगते ही गर्भवती महिला को अपने पास एक नारियल रखना है।
फ्रेंड्स, पूजा वाला नारियल आपको अपने पास रखना है। ऐसा करने से चंद्र ग्रहण की निकलने वाली नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव ना गर्भ में पल रहे शिशु पर नहीं पड़ता है, उसका प्रभाव नारियल पर पड़ जाता है। तो फ्रेंड्स, ये उपाय आपको करना है। जैसे ही ग्रहण स्टार्ट हो के बाद आप बैठ जाएं एक जगह पर और अपने पास एक नारियल रख लें। तो इस उपाय को आप ना फॉलो कर सकते हो। नंबर तीन होता है, गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के बाद दान अवश्य करना चाहिए। दान में आपको सफ़ेद रंग की वस्तु जैसे दूध, दही, वस्त्र आदि का उपयोग आप लोग कर सकते हो। और नंबर चार होता है, गर्भवती महिला को चंद्र ग्रहण के समय पर अपनी जीभ पर एक तुलसी का पत्ता रखकर दुर्गा स्तुति और या फिर हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। जब तक चंद्र ग्रहण पड़े तब तक आपको ना एक तुलसी का पत्ता ले लेना है और उसको अपनी जीभ पर रखना है। उसके बाद आप या दुर्गा स्तुति या फिर हनुमान चालीसा का पाठ आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको लापरवाही नहीं करनी है, आपको ध्यान इन बातों का रखना ही है जिससे आपका बच्चा स्वस्थ और तंदुरुस्त रहे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो आज की अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। प्लीज़ मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.